रमा और रानी दो बहने हैं रानी हमेशा रमा के साथ रहती है रमा ने अपने बालों में कंगी की तो रानी ने भी अपने बालों में कंगी की रमा ने चपल पहनी तो उसको देखके रानी भी चपल पहनने लगी अब रमा ने अपना बस्ता उठाया तो रानी ने भी एक जोला उठा लिया रमा स्कूल जाने लगी पर मा ने रानी को स्कूल नहीं जाने दिया क्योंकि रानी अभी बहुत छोटी है मा ने रानी को समझाया रानी बेटी तुम अभी बहुत छोटी हो थोड़ी सी बड़ी हो जाओ तब तुम भी रमा के साथ स्कूल चली जाना ये थी कहानी रमा और रानी की तो आएए अब हम अनुमान लगाकर शब्दों के साथ चित्रों को जोड़ने का खेल खेलते हैं बस्ता, जोला, रानी, रमा, चपल, स्कूल, कंगा, बाल एक बार फिर से अनुमान लगाकर अपने शिक्षक के साथ रानी भी कहानी को पढ़िये रमा और रानी दो बेहने हैं रानी हमेशा रमा के साथ रहती है रमा ने अपने बालों में कंगी की रमा ने चपल पहनी, रानी ने भी चपल पहन ली रमा ने अपना बस्ता उठाया रानी ने भी एक जोला उठा लिया रमा स्कूल जाने लगी मा ने रानी को स्कूल नहीं जाने दिया मा ने रानी को समझाया रानी बेटी, तुम अभी बहुत छोटी हो थोड़ी सी बड़ी हो जाओ तब तुम भी स्कूल चली जाना ये कहानी दो बेहनों की है उनके नाम बताईए बताईए उनके क्या नाम है हाँ, उनके नाम है रानी और रमा उन दोनों बेहनों के नाम लिखिए रा में आ की मात्रा रा ना में बड़ी ई की मात्रा नी रानी अब हम रमा का नाम लिखेंगे र, म, म में आ की मात्रा मा, रमा अब हम सही विकल्ब चुन्नी का खेल खेलते हैं क्या रानी रमा के साथ स्कूल गई? पहला विकल्ब हाँ, रानी रमा के साथ स्कूल गई दूसरा विकल्ब नहीं, रानी रमा के साथ स्कूल नहीं जा पाई सही उत्तर है, दूसरा विकल्ब नहीं, रानी रमा के साथ स्कूल नहीं जा पाई अब हम शब्दों का खेल खेलते हैं दिये गए शब्दों को सुनिए और बताईए कि पहली द्वनी कौन सी है और दूसरी द्वनी कौन सी है नाना नानी काका काकी मामा मामी मा रमा रानी बाल जोला न, न में आ की मात्रा न, न, न में आ की मात्रा न, यानी ना न, न में आ की मात्रा न, न, न में बड़ी ए की मात्रा नी, ना नी क, क में आ की मात्रा का, क, क में बड़ी ए की मात्रा की, का की म, म में आ की मात्रा म, म, म में आ की मात्रा म, म म में बड़ी ए की मात्रा म, म म में आ की मात्रा और उपर चंद्र बिंदू म, र, म म में आ की मात्रा और उपर चंद्र बिंदू म, र, म म म में आ की मात्रा और उपर चंद्र बिंदू म, र, म म म में आ की मात्रा और उपर चंद्र ब आ की मात्रा मा, रमा, र, र में आ की मात्रा रा, न, न में बड़ी ए की मात्रा नी, रा नी, ब, ब में आ की मात्रा बा, ल, बाल, जो में ओ की मात्रा जो, ल में आ की मात्रा जो ला अब दी गई ध्वनियों को सुने और बताईए इन ध्वनियों के अतिरिक आपको और कौन सी ध्वनी सुनाई दे रही है क, प, न, म, र, ल, आपको क, प, न, म, र, और ल के अतिरिक आ मात्रा की ध्वनियों सुनाई दे रही है दी गई चित्रों के नाम लिखिए और पढ़ने का प्रयास कीजिए ये क्या है? सोचिए हाँ, ये आलू है अब ये चित्र देखिए ये क्या है? सोचिए, सोचिए हाँ, ये आम है अब ये कौन है? सोचिए जरा, देखिए हाँ, ये रानी है ये कौन सा रंग है? देखिए, ध्यान से देखिए हाँ, ये है लाल देखिए गए अक्षरों को जोड़कर अपने नई शब बनाए क, प, न, र, म, का, पा, ल, न, म, दा, ला न, म, नाम, क, म, काम, दा, ल, दाल, मा, ला, माला, ल, ल, लाल न, प, न, न, आप, का, ल, काला, का, न, कान पा, ल, पाला, पा, र, पार अब हम प्रश्ण और पहेली का खेल खेलते हैं मेरे पिता के पिता मेरे क्या होंगे? सोचिये सोचिये? हाँ, डादा मेरी सहेली बड़ी प्यारी, उसका नाम बूझो तो जाने मेरे नाम का उल्टा उसका नाम मैं हूँ नीरा, तो वो है क्या? सोचिये सोचिये? हाँ, रानी नीना की नानी का उल्टा है? सोचिये सोचिये क्या होगा? नानी की नीना अब हम चित्रकारी और लेखन का खेल खेलते हैं मा, पिता, मामा, मामी, नाना, नानी, मित्र, दीदी, भैया, आदी का कोई चित्र बनाईए चित्रों के साथ कुछ शब्द लिखने का फ्रयास भी कीजिये आप ही इस तरह से कोई चित्र बनाईए और रंग भरिए